तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपने मोबाइल में अनइंस्टॉल किए हुए एप्लीकेशन को वापस कैसे ला सकते हैं, या आप अगर गलती से किसी भी एप्लीकेशन को यहाँ पे डिलीट कर देते हैं तो उसको रिटर्न आप कैसे ला सकते हैं, और बिल्कुल आसान तरीका इसमें आपको बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करना है, ठीक है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ आपके चैनल में जाना है, यहाँ कोने पे क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे कई ऑप्शन खुल के आ जाएगा। तो सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे जाना है, मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस। और लेकिन आपको ध्यान रहे कि अगर आपके मोबाइल में दो तीन जीमेल आईडी लॉगिन है, यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर दो तीन जीमेल आईडी लॉगिन है तो जिस जीमेल आईडी से आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड किए रहेंगे उसी को यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो करने के बाद यहाँ पे मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस पे जाना है। उसके बाद में देख सकते हैं ऊपर आ रहा है ओवरव्यू और मैनेज, तो मैनेज में आपको जाना है। मैनेज में जाने के बाद यहाँ पे वो सब एप्लीकेशन दिखाई दे देगा जो इस समय आपके मोबाइल में इंस्टॉल है, ठीक है, ये यहाँ पे दिखाई दे देगा। लेकिन जो इंस्टॉल करके अनइंस्टॉल आप यहाँ पे कर दिए हैं या पहले अनइंस्टॉल किए हैं तो उसके लिए आपको यहाँ इंस्टॉल वाले पे क्लिक करना है और नीचे देख सकते हैं दो ऑप्शन आ जाएगा, इंस्टॉलेड एंड और नीचे लिखा रहेगा not installed. तो not installed पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब देख सकते हैं यहाँ पे जो रिसेंटली में आप ऐप्स को अनइंस्टॉल किए रहेंगे या डिलीट किए रहेंगे या इससे पहले के कुछ दिन पहले के एप्लीकेशन अनइंस्टॉल किए रहेंगे वो सब यहाँ पे आ जाएगा। देख सकते हैं ये सब मैं यहाँ पे इंस्टॉल किया था और अनइंस्टॉल बाद में कर दिया था। देख सकते हैं ये सब एप्लीकेशन है, ठीक है। इसमें कुछ गेम भी है और वीडियो बनाने के यहाँ पे कुछ डीएसएलआर कैमरा एप्लीकेशन यहाँ पे मैं यूज किया था। देख सकते हैं यहाँ पे ये सब मैं यूज किया था और बाद में मैं इसको अनइंस्टॉल कर दिया हूँ। और देख सकते हैं अभी इरेजर जो फ़ोटो का बैकग्राउंड हटाने वाला एप्लीकेशन होता है वो भी मैं यूज किया था और इसको भी अनइंस्टॉल में किया हूँ। तो ये सब अनइंस्टॉल किए हुए एप्लीकेशन यहाँ पे आ सकता है। देख सकते हैं delete audio recovery, delete audio recovery, देख सकते हैं डिलीट वीडियो रिकवरी, ये सब मैं इंस्टॉल किया था, उसके बाद अनइंस्टॉल कर दिया हूँ। अब यहाँ पे आपको देख लेना है कौन सा एप्लीकेशन आपको दोबारा इंस्टॉल करना है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए यहाँ पे डिलीट वीडियो रिकवरी हमें वापस लाना है, तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये खुल जाएगा एप्लीकेशन और यहाँ पे इंस्टॉल आप यहाँ से इजीली कर सकते हैं और आपके मोबाइल में दोबारा इंस्टॉल हो जाएगा। फिलहाल मैं कैंसिल कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। आपके मोबाइल में पहले का या अभी का जो भी एप्लीकेशन डिलीट हुआ रहेगा सब वहीं पे शो कर देगा और दोबारा आप इस तरीके से ला सकते हैं। अगर आपका कोई दूसरा मोबाइल है और ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो हमें इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं।